C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ नौ, पाठ तीन। मिलकर पढ़िए। शीर्षक, माला की चांदी की पायल।
हुश!
माला बिल्ली को डराती है। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर माला एक बिल्ली को डराते हुए दिखाई गई है।
ही!
वो अपनी नानी को डराती है। इस पृष्ठ में बाईं ओर ऊपर माला अचानक खिड़की खोलकर अपनी नानी को डराते हुए नज़र आ रही है।
धाप!
वो अपने छोटे भाई को डराती। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे माला अपने छोटे भाई को डराते हुए नज़र आ रही है।
भाऊ! भाऊ!
वो डाकिए को डराती। इस पृष्ठ पर नीचे बाईं ओर माला डाकिए को डराते हुए नज़र आ रही है और डाकिया डर के मारे अपने दोनों हाथ ऊपर करता नज़र आ रहा है। उसकी टोपी भी हवा में उछल गई। पृष्ठ दस। एक दिन माला की माँ ने उसे एक छोटी सी डिब्बी दी।
माला, यह तुम्हारे लिए है।
वे बोली, इस पृष्ठ पर ऊपर दाईं ओर माला की माँ उसे एक छोटी डिब्बी देते हुए चित्र में दिखाई गई हैं। माला ने जल्दी से डिब्बी खोली, जिसमें उसे मिली नीले कागज़ में लिपटी प्यारी सी चांदी की पायल। इस पृष्ठ पर माला बाईं ओर बीच में चांदी की पायल को देखकर खुश होते हुए चित्र में नज़र आ रही है। उन्हें पहनकर वो पूरे घर में घूमने लगी। छिक छिक छम छोटे छोटे घुंघरू झनकते, छिक छिक छम। अब माला जहाँ भी जाती, सब जानते। इस पृष्ठ पर दाईं ओर नीचे माला पायल पहनकर बहुत प्रसन्न मुद्रा में नज़र आ रही है। छिक छिक छम, माला की हुश से पहले बिल्ली कूद गई। इस पृष्ठ में बाईं ओर नीचे माला के पैर का चित्र नज़र आ रहा है, जिसमें उसने पायल पहनी हुई है। उसकी आवाज़ से बिल्ली को पता लग गया कि माला आ रही है। तो बिल्ली पृष्ठ पर दाईं ओर सबसे नीचे पहले ही भागते हुए नज़र आ रही है। पृष्ठ ग्यारह है। छिक छिक छम। माला की हे से पहले नानी पलट गईं। इस पृष्ठ पर दाईं ओर ऊपर माला की पायल दिखाई गई है, जो उसने पैरों में पहनी है। उसकी आवाज़ सुनकर नानी पहले से ही पलट गईं और चित्र में वो प्रसन्न मुद्रा में नज़र आ रही हैं। इस बार वो डरी नहीं, क्योंकि उन्हें माला के आने का पायल की आवाज़ से पहले ही पता चल गया था। छिक छिक छम, माला की धप्प से पहले छोटा भाई बाहर भाग गया। इस पृष्ठ पर बाईं ओर ऊपर छोटे भाई को माला के पैरों में पड़ी पायल की आवाज़ से पता चल गया कि माला आ रही है, इसलिए वो पहले ही वहाँ से भाग गया। इस बार वो डरा नहीं, बल्कि वो प्रसन्न मुद्रा में भागता हुआ नज़र आ रहा है। छिक छिक छम, माला की भौ से पहले डाकिया निकल गया। माला की छिक छिक छम की पायल की आवाज़ सुनकर डाकिए को पहले ही पता चल गया कि माला आ रही है। इसलिए डाकिया इस पृष्ठ के बीच में बने चित्र में बड़ी प्रसन्न मुद्रा में अपनी साइकिल पर बैठा दूर जाता नज़र आ रहा है। छिक छिक छम। अब माला किसी को डरा नहीं पाती। तो ऐसे में माला ने क्या किया? उसने अपनी चांदी की पायल उतार दी। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे बाईं ओर पायल उतारने के बाद माला प्रसन्न मुद्रा में नज़र आ रही है। वो बहुत खुश है।
लेखिका एनी बेसेंट। पृष्ठ बारह।
बातचीत के लिए। एक, माला सभी को क्यों डराती होगी? दो, माला से सभी क्यों डर जाते होंगे? तीन, पायल उतारने के अतिरिक्त माला और क्या कर सकती थी? चार, माँ ने माला को पायल क्यों दी होगी? लिखिए। एक, माला की माँ ने उसे क्या दिया? माला की माँ ने उसे रिक्त स्थान दी। दाएँ बने चित्र में दिख रहा है कि माला की माँ माला को एक डब्बे में रखी वस्तु दे रही है। आपको बताना है उस वस्तु का नाम। दो, माला ने पायल क्यों उतार दी? सही उत्तर चुनिए। पहला, पायल माला को चुभ रही थी। दूसरा, पायल से सभी को माला के आने का पता चल जाता था। तीसरा, पायल की आवाज़ से सभी को बहुत मज़ा आता था। और चौथा, एक पायल खो गई थी और बस एक ही पायल रह गई थी। तीन, इन ध्वनियों को सुनिए और उन्हें शब्दों में लिखने का प्रयास कीजिए। घंटी की ध्वनि, पायल की ध्वनि, शंख की ध्वनि, डमरू की ध्वनि। यहाँ पर घंटी, पायल, शंख और डमरू के चित्र भी दिए गए हैं। इन सभी की ध्वनियों को सुनने का प्रयास कीजिए।
पृष्ठ तेरह।
चार, माला किस किस को डरा रही थी? रिक्त स्थान में लिखिए। पाँच, विराम चिन्ह का सही प्रयोग करते हुए यहाँ दिए गए वाक्यों को अपनी कॉपी में लिखिए। क्या माला को नई पायल मिली? माला पायल पहनकर पूरे घर में घूमने लगी। आओ बूझें पहेली। माला की चांदी की पायल खो गई है। अक्षरों को जोड़कर माला की चांदी की पायल बनाइए। रेखा खींचकर शब्दों को जोड़िए। उदाहरण के तौर पर माँ और ला दोनों अक्षरों को जोड़कर शब्द दिया गया है माला।
अब यहाँ दिए गए अक्षरों को जोड़कर सार्थक शब्द बनाइए। अक्षर हैं पा, आ, मा, ला, की, डी, चा, ओ, ढी, दी, श, य, बु, ली, की, ल, खा, यी।
शिक्षण संकेत।
बच्चों के साथ विराम चिन्ह जैसे पूर्ण विराम और प्रश्नवाचक चिन्ह पर चर्चा कीजिए।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.